तो चलो इस वाले कोश्चन को देखो इसमें कहा जा रहा कि एक बार मैगनेट है यहां पर एक बार मैगनेट है क्यारे बच्चों और यह एक लिविरियम ने इक कोई दिक्कत वाली बात नहीं है ठीक अब यह कहता है यहांसे इसका जो मैगनेटिक डाइपोल मोमेंट है मतलब यह नॉर्ट पोलर और शाओट भुलर तो मेगनेटिक डाइपोल मोमेंट जो होता है वह नॉर्ट से साउड मेगनेटिक फिल्ड लाइन ऐसे निकलती हैं तो जो मेगनेटिक डाइपोल मुमेंट होता है तो इस्टेबल इकलिडियम मतलब कुल मिला के stable equilibrium तब होता है, जब कुछ ऐसे magnet align होगा, magnetic field और magnetic dipole moment आपस में एक दूसरे से 180 डिग्री पर रहेंगे तो stable equilibrium नहीं होगा, stable equilibrium तब होता है, जब अपना magnetic dipole moment south से north होता है, और यहां से magnetic field line है इधर होगी, और ऐसे कुछ होगा, magnetic, ठीक न, ऐसा कुछ, stable equilibrium होगा, यह external magnetic field है, ठीक न, और ऐसे अपना magnet है, external magnetic field में ठीक है, तो जो theta 1 है, initial angle dipole moment, जो m vector है, वो ऐसे magnetic field के parallel है, तो theta 1 0 है, अब यह कहा जा रहा, इसी सवाल में कहा जा रहा, इस magnet को rotate torque required to rotate the magnet new equilibrium position, मतलब new energy required to theta 60 degree, मतलब 60 degree इसको rotate कराना, मतलब magnet को इस position से दूसरे position लाना है, मतलब इस वाले position में हमें लाना है, इस वाले position यह angle theta 2 that is 60 degree, तो हमें कितना torque की ज़रूरत पढ़ेगी, theta 2 60 degree, ठीकर, अब याद करो जो torque होता है, vector form में, torque is equal to, वो होता है, m cross, m cross, m cross b यहां से, ठीकर, तो अगर देखोगे, scalar form में, वो होता है, mb sin theta, ठीकर न, mb sin theta होता है, तो this is the torque required equation number first, लेकिन इसके लिए हमें energy भी तो work done भी तो करना पड़ेगा, energy कितना कितनी की जरूरत होती है, तो इसको rotate कराने के लिए energy की भी तो जरूरत पड़ेगी, तो energy that is work done is equal to, वो होता है, cos theta 1 और minus cos theta 2 यहां से, तो यहां से जो work done आ जाएगा, the work done यहां से, energy required to work done w, तो यह energy दिया हुआ है, तो mb यहां से cos 0 और minus cos यहां से 60, तो cos 0 1 होता है, और cos 60 कितना होता है, तो work done w is equal to यहां से mb, यहां से cos 0 1 हो गया, और यहां से minus cos 60, sin cos 60 sin 30, that is 1 by 2 यहां से आ जाएगा, तो यहां से तुम देखोगे 1 by 2, तो यह आ जाएगा, mb upon mby 2 यहां से यह वाली चीज़ आ जाएगा, ठीक है, that is work done, अभी mb की value यहां से, car torque की value था, mb यहां से sin 60, sin 60 की initial theta 1 0 था, तो initially में torque 0 लगेगा, तो torque theta 2 पर लगेगा, तो cos 60, cos 60 मनलब root 3 mby, mby 2 यहां से torque tau, तो यहां से mb की value यहां से mb की value आ जाएगा, 2 times work done w आ जाएगी, तो यहां से root 3 upon 2 और mb की value यहां से डाल दोगे, तेंबी की value 2 times w आ जाएगा, मतलब यहां जाएगा, root 3 times w, this is the amount of torque required to rotate the magnet, thank you, bye bye, take care.